नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल टारगेट इंफॉर्मेशन Deepak पर। इस वीडियो में हम जानेंगे कि बीएसएफ का admit card कैसे निक, कैसे निकालेंगे तथा बीएसएफ का फिजिकल डेट कब है तथा किस जगह पर उस इस वीडियो में हम इसके बारे में जानेंगे। तो चलते हैं हम अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर। मोबाइल के होम स्क्रीन पर जाने के बाद हम गूगल को ओपन करेंगे। गूगल गूगल को ओपन करने के बाद हम यहाँ पर सर्च करेंगे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। सर्च सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम ओपन होने के बाद ये जो पहली साइट दिखा रही है सरकारी रिजल्ट, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम ओपन हो गया। उसके बाद इसमें दिखा रहा है result admit card latest job, तो हम इसमें देखेंगे admit card वाले सेक्शन में। उसके बाद दिखा रहा है BSF constable tradesman admit card, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद एक हमारा बीएसएफ का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम स्क्रॉल करके नीचे चले जाएंगे। नीचे जाने के बाद हम download admit card पर क्लिक करेंगे। ये देखिए हमारा download admit card वाला सेक्शन ओपन हो गया है। ये देखिए दिखा रहा है न्यू कैंडिडेट रजिस्टर्ड, तो इस पर आप क्लिक मत करिएगा। ईमेल आईडी एंड पासवर्ड का जो ऑप्शन दिखा दे रहा है, तो जब आप फॉर्म फिलअप कर जिस समय भर भर रहे होंगे उस समय आपको आप एक ईमेल आईडी इसमें डाले होंगे। ईमेल आईडी डालने के बाद इसमें पासवर्ड, एक पासवर्ड भी उसमें क्रिएट किए होंगे, तो पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद I am not a robot वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन कर देंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। मान लीजिए आप पासवर्ड भूल गए हैं तो पासवर्ड कैसे प्राप्त करेंगे, तो चलिए इसमें बताते हैं। आप फॉरगेट पासवर्ड वाले सेक्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये ईमेल आईडी, ईमेल आईडी डालने के बाद I am not a robot इस पर क्लिक करिए, सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद ओ उसके बाद ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी जाने के बाद आप एक नया <clears throat> password create कर दीजिएगा। उसके बाद बैक टू लॉगिन हम जाते हैं। बैक टू लॉगिन जाने के बाद ईमेल आईडी में जो आप ईमेल जो आपको मिला होगा वो ईमेल आप डालेंगे इसमें, और उसके बाद जो आपके पास पासवर्ड होगा वो पासवर्ड आप डालेंगे। उसके बाद I am not a robot पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन कर देंगे। ये देखिए लॉगिन करने के बाद ही वो पेज ओपन हो गया और ये इंटरेक्शन दिखा रहा है। इस इंटरेक्शन यहाँ ऊपर कट का निशान दिया हुआ है, यहाँ से कट कर देंगे। उसके बाद देखिए प्रोफाइल अपडेट, उस समय मान लीजिए आपके आप प्रोफाइल अगर हंड्रेड परसेंट नहीं कंप्लीट किए होंगे तो यहाँ हंड्रेड परसेंट नहीं दिखा रहा होगा। उसके बाद हो सकता है आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो गया हो। उसके बाद आप चले आइएगा एक्शन में। एक्शन में देखिए दिखा रहा है view post details, print post details, print admit card, तो आप प्रिंट admit card पर क्लिक करिएगा। ये देखिए प्रिंट admit card हमारा सफलतापूर्वक हो गया है।
उसके बाद यहाँ कॉर्नर में दिखा रहा है प्रिंट, इस पर आप क्लिक करके इसको आप पीडीएफ बनाकर सेव भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये कहाँ पर है। देखिए ये फिजिकल का डेट जो है उनतीस सात दो हज़ार बाईस को है। छः आवर्स और अट्ठारह आवर्स का मतलब ये है कि सुबह छः बजे तक और शाम के छः बजे तक फिजिकल कराया जाएगा। और रिपोर्टिंग टाइम आपका छः बजे है तो आप छः बजे पहुंच जाइएगा। ये देखिए name as address of examination centre मतलब कहाँ पर है, तो ये one seventy eight B N B S F बाँध मथुरा वी पी ओ बाँध डिस्ट्रिक्ट मथुरा यूपी में है, मथुरा में। और उसके बाद देखिए ऊपर दिया है P S T P E T trade test and document verification, मतलब रनिंग भी किया जाएगा। उसके बाद जो है ट्रेड टेस्ट लेंगे, उसके बाद documents verification भी सब करेंगे। तो भाई अपने साथ डॉक्यूमेंट ज़रूर लेकर जाएं, नहीं तो वहाँ से आप रिजेक्ट होकर आ सकते हैं। तो अपने साथ जो भी डॉक्यूमेंट आपका है टोटली डॉक्यूमेंट लेकर के जाएं। वो उसके बाद जिसमें रनिंग की बात की जाए तो पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में रनिंग है, वो उसके बाद वही ट्रेड टेस्ट है और documents verification है। मान लीजिए कोई अगर सत्रह मिनट में रनिंग कर देता है तो ट्रेड टेस्ट से मुक्त हो जाएगा, उसको ट्रेड टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। अधिक जानकारी के लिए वीडियो को सब्सक्राइब शेयर कर दें और भाइयों तक वीडियो पहुंचाएं तथा चैनल को लाइक करें, शेयर करें और नई नई जानकारियों के लिए वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं तथा चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।